Hello students, good morning. Today we are again going to continue with our revision for chapter number 14. Name of the chapter is the story of the story of food. Now here is a question given. When you are sick, do you take any medicine which come from plants? What do you take when you? मतलब आप कोई मेडिसिन लेते हो जो प्लांट से आती है, तो हम लोग क्या मेडिसिन यूज़ करते हैं किन चीज़ों के लिए, वो हम लोग पढ़ेंगे। गेट हर्ट, जब आपको कहीं लग जाती है तो हम लोग पीते हैं हल्दी के साथ दूध, हल्दी दूध, तो turmeric with milk. Then have a stomach ache, जब हमारे पेट में दर्द होता है तो हम लोग हींग खा सकते हैं या अजवाइन के दाने भी खा सकते हैं। Then have cold and cough, तो हमें जब कोल्ड एंड कफ होता है, कफ एंड कोल्ड होता है, तो हम लोग तुलसी के पत्ते खाएंगे, जिंजर मतलब अदरक और हनी के साथ जब हम लोग तुलसी के पत्ते खाएंगे तब हमें बहुत राहत मिलती है। Then have a toothache, जब आपके दांतों में दर्द हो तो आप क्या कर सकते हैं, अप्लाई क्लोव ऑयल, मतलब आप क्लोव का जो ऑयल है वो लगा सकते हो अपने दांतों पे। क्लोव मतलब होता है लौंग, लौंग का तेल आप अपने दांतों पे लगा सकते हो। तो इस तरीके से हम लोग को बहुत सारी ऐसी मेडिसिनल चीज़ें हैं जो हमें प्लांट से मिलती है, है ना। जब हमें लग जाता है तो मम्मी हल्दी दूध देती है, जब हमारे पेट में दर्द होता है तो हम लोग पानी के साथ अजवाइन लेते हैं, या तो फिर हम लोग अज पानी के साथ हींग लेते हैं, या तो अजवाइन के दाने चबा चबा के खाते हैं। तो इन सब चीज़ों से हमारे, ये सब चीज़ें जो है हमें वो मिलती है प्लांट से, और हमें जब हम लोग बीमार होते हैं तो हमें ठीक हो जाता है। Then next question is match the following. तो आपको क्या करना है, इनको करेक्ट ऑप्शन से मैच करना है। Let us read the options first. Potato, curry leaves, cauliflower, carrot and amla. Next column में है fruit, stem, leaves, flowers and root. तो आपको बताना ना है, बताना है कि इसमें से कौन सा फ्रूट है, स्टेम है, लीव्स है या फ्लावर्स है या रूट है, आपको वो आइडेंटिफाई करना है। First of all, first option is potato. तो पोटैटो क्या है, पोटैटो एक स्टेम है। ओके, then curry leaves क्या है, कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता क्या है, एक तरीके की पत्तियां हैं। तो हम लोग करी लीव्स को लीव्स के साथ ज्वाइन कर देंगे। Then cauliflower, cauliflower क्या है, यस कॉलीफ्लावर फ्लावर है। कॉलीफ्लावर पेड़ का कौन सा पार्ट है, फ्लावर पार्ट है। Then carrot कौन सा पार्ट है, गाजर। गाजर है रूट का पार्ट, तो गाजर रूट है, तो हम लोग गाजर को रूट से कनेक्ट करेंगे। Then आंवला, आंवला क्या है, फ्रूट है, तो हम लोग आंवला को फ्रूट के साथ कनेक्ट करेंगे। Okay students, this is all for today. You have to write this in your EVS notebook. I hope you must have understood this. Thank you and have a nice day.